तो आज की वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे कि आप कैसे angel one एप्लीकेशन के अंदर एक नया अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। और दोस्तों देखिए, अगर आप आज की हमारी इस वीडियो को देख के angel one account को ओपन करते हो तो यहाँ पर आपको वीडियो ख़त्म होने तक तीन सौ रुपये का एक साइन अप बोनस भी मिलेगा। बस उस बोनस को क्लेम करने के लिए आपको एक छोटी सी एक्टिविटी करनी होगी। तो अब जल्दी से हम अपने इस वीडियो को शुरू करते हैं एंड आपको बताते हैं कि आप कैसे अपने angel one एप्लीकेशन को अकाउंट को सिर्फ पाँच मिनट में बना सकते हो और आपका जो angel one एप्लीकेशन का अकाउंट है वो सेम टाइम एक्टिवेट भी कर दिया जाएगा इस वीडियो को देखते के साथ ही। तो आप देखिए, सबसे पहले angel one एप्लीकेशन का अकाउंट बनाने के लिए आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक देखने के लिए मिल जाएगी। आपको सिंपली उस लिंक पर कुछ इस तरीके से क्लिक करना होगा। तो फिर आप डायरेक्टली यहाँ पर प्ले स्टोर पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर फिर आपको angel one एप्लीकेशन को यहाँ से डाउनलोड कर लेना होगा। तो फिर जैसे ही angel one एप्लीकेशन आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाती है, आपको सिंपली इस एप्लीकेशन को यहाँ से इस तरीके से ओपन करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको ये नीचे से साइन अप वाले ऑप्शन पर यहाँ से क्लिक कर देना है। तो फिर अब आपको यहाँ पर सबसे पहले अपना एक मोबाइल नंबर एंटर कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका एक रेफरल कोड मांगा जाता है। तो यहाँ पर अभी आपको स्क्रीन पर एक रेफरल कोड देखने के लिए मिल रहा होगा। आपको इसी सेम रेफरल कोड को यहाँ पर एंटर कर देना होगा। दोस्तों इससे होगा क्या कि इस, इस रेफरल कोड को एंटर करने से आपकी तरफ से हमें एक छोटी सी फाइनेंशियल हेल्प मिलेगी जो हमारे लिए काफ़ी ज़्यादा मददगार रहेगी। तो इसीलिए प्लीज़ दोस्तों, यहाँ पर आपको जो स्क्रीन पर रेफरल कोड देखने के लिए मिल रहा है, इस रेफरल कोड को यहाँ पर आप प्लीज़ एंटर कर दीजिएगा। और इसी के साथ में अगर आप इस रेफरल कोड को यहाँ पर एंटर करते हो तो यहाँ पर आपको भी थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का एक साइन अप बोनस मिलेगा। वो कैसे मिलेगा वो मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। फिलहाल अभी आपको यहाँ पर रेफरल कोड एंटर करने के बाद नीचे से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको सभी परमिशंस को अलाउ कर देना होगा। तो फिर यहाँ पर आपके सामने इस तरीके का एक इंटरफेस ओपन होगा। तो यहाँ पर अब आपको सबसे पहले अपना एक फुल नेम एंटर कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे फिर से एक रेफरल कोड का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है। तो जो सेम रेफरल कोड आपने पहले अभी एंटर किया था उसी सेम रेफरल कोड को अभी आपको यहाँ पर फिर से एंटर कर देना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा। इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो अब आपको यहाँ पर एक कंटिन्यू विद गूगल का ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। इस ऑप्शन पर जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपके फ़ोन में जितने भी जीमेल आईडीज लॉगिन है वो सभी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी। आपको जिस किसी भी जीमेल आईडी को angel one एप्लीकेशन के साथ में रजिस्टर्ड करना है उस जीमेल आईडी को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना होगा। तो आप जीमेल आईडी को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपसे आपके पैन कार्ड की डिटेल्स एंटर करने के लिए कहा जाता है। तो यहाँ पर आपको पैन कार्ड नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
तो अब आपको यहाँ पर नीचे से टर्म्स को एक्सेप्ट करके ऑथेंटिकेट आधार वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। उसके बाद फिर से यहाँ से आपसे आपका आधार कार्ड नंबर मांगा जाता है और फिर यहाँ पर आपको जो कैप्चा लिखा हुआ देखने के लिए मिल रहा है, इस कैप्चा को यहाँ पर आपको इस बॉक्स के अंदर फिल करना होगा और फिर आपको यहाँ से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है।
तो अब यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा गया होगा। उस ओटीपी को यहाँ पर एंटर करने के बाद आपको यहाँ से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अब ओटीपी को सबमिट करने के बाद यहाँ पर आपके सामने एक क्लिक पैन कार्ड पिक्चर का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलता है। आपको सिंपली इस इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा और यहाँ से अपनी कैमरा की परमिशंस को अलाउ करने के बाद यहाँ से आपको अपने कैमरा की एक पिक्चर को क्लिक क्लिक कर लेना होगा और यहाँ से क्लिक करने के बाद आपको सिंपली इसे प्रोसीड कर देना होगा कंफर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करके। और फिर यहाँ पर आपको अपना पैन नंबर एंटर करना होगा, अपनी डेट ऑफ बर्थ एंड अपना फादर्स नेम एंटर करने के बाद आपको नीचे से कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अब आपको यहाँ पर अपनी बैंक अकाउंट की डिटेल्स एंटर करनी होगी। यहाँ पर सबसे ऊपर आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर एंटर करना है, उसके बाद दोबारा से बैंक अकाउंट नंबर और फिर यहाँ पर नीचे में आपको आईएफएससी कोड एंटर कर देना होगा और नीचे से आपको सबमिट कर देना है।
तो अब देखिए, जैसे ही angel one एप्लीकेशन आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स को फैच कर लेती है तो यहाँ पर आपको आपके बैंक अकाउंट की डिटेल्स देखने के लिए मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा लिंक बैंक अकाउंट का। आपको बेसिकली इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अब आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। तो अब आपको यहाँ पर सबसे ऊपर में अपना आधार नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा देखने के लिए मिलता है। आपको सिंपली इस कैप्चा को यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर फिल करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक नेक्स्ट का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा होगा। इस नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और फिर आपके आधार कार्ड में जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उस मोबाइल नंबर पर आपको एक ओटीपी शेयर किया जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर इस बॉक्स के अंदर एंटर करना होगा और फिर यहाँ से आपको कंटिन्यू वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। और फिर यहाँ पर आपके सामने एक सेल्फी का ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेगा। तो सिंपली आपको यहाँ से ओपन कैमरा वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा और उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके के यहाँ पर सेल्फी को क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चर का ऑप्शन देखने के लिए मिल रहा होगा। इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपसे यहाँ पर एक सिग्नेचर सबमिट करने के लिए कहा जाता है। तो यहाँ पर आपको एक खाली बॉक्स देखने के लिए मिल रहा है। इस बॉक्स के अंदर आपको अपना एक सिग्नेचर कर देना होगा। सिग्नेचर करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अब आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा। तो अब आपसे यहाँ पर कुछ डॉक्यूमेंट सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। अगर आपके पास इनमें से कोई भी डॉक्यूमेंट अभी अवेलेबल है तो यहाँ से आप सिंपली डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करके उसे यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। आगे अगर आपके पास डॉक्यूमेंट अभी अवेलेबल नहीं है तो सिंपली आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है do it later. इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपने angel one account को एक्टिवेट कर सकते हो। अब आपसे यहाँ पर आपकी एनुअल इनकम सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। तो आपकी एनुअल इनकम इनमें से जो भी है आप उस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हो और फिर नीचे से नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। और फिर यहाँ से आपको आपकी एम्प्लॉयमेंट टाइप को सिलेक्ट करने के लिए कहा जाता है। अपनी एम्प्लॉयमेंट टाइप को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। और फिर यहाँ पर आपसे आपका जेंडर सेलेक्ट करने के लिए कहा जाएगा। एंड then यहाँ पर आपको अपना मैरिटल स्टेटस सेलेक्ट करना होगा
उसके बाद यहाँ पर आपको इस ऑप्शन में क्वार्टरली ही रहने देना होगा और फिर यहाँ से आपको नीचे से सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। और अब आपको यहाँ पर इस टर्म्स को एक्सेप्ट करके यहाँ से आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक और ओटीपी शेयर किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पर आपको एंटर कर देना होगा। उसके बाद आपको यहाँ से वेरीफाई ओटीपी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अब आपका ओटीपी जैसे ही वेरीफाई कर दिया जाता है तो यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पर आपको क्लियरली लिखा हुआ देखने के लिए मिल रहा है कि जो आपका angel one account है वो सिंपली यहाँ पर ओपन हो चुका है। बट अभी आपने जो यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स या फिर जो भी आपने अभी यहाँ पर अपनी डिटेल्स फिल की है, उन डिटेल्स को यहाँ पर angel one एप्लीकेशन वेरीफाई करेगी एंड then उसके बाद यहाँ पर आपका जो अकाउंट है वो यहाँ पर सिंपली आपको एक्टिवेट करके दे दिया जाएगा। सिंपली यहाँ पर अकाउंट एक्टिवेशन का जो टाइम है वो यहाँ पर angel one ने थ्री वर्किंग डेज़ का यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। बट अगर आपने अपनी सभी डिटेल्स सही तरीके से एंटर की होगी तो यहाँ पर जो आपका angel one एप्लीकेशन का जो अकाउंट है वो सिंपली यहाँ पर आपको सिर्फ सिर्फ एक दिन के अंदर ही एक्टिवेट करके आपको दे दिया जाता है। और दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बताया था कि अगर आप हमारे रेफरल कोड को अपने एप्लीकेशन के अंदर यूज़ करते हो तो यहाँ पर आपको सिंपली थ्री हंड्रेड रुपीज़ तक का साइन अप बोनस मिलेगा। बस उसके लिए आपको यहाँ पर एक छोटी सी एक्टिविटी करनी होगी। अब वो एक्टिविटी क्या रहने वाली है वो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए, जैसे ही आपका angel one application account activate हो जाता है उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएगा रेफर एंड अर्न का। तो यहाँ पर जैसे ही आप सिंपली रेफर एंड अर्न वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो यहाँ से अगर आप अपनी लिंक से किसी का भी एक अकाउंट ओपन कराते हो तो यहाँ पर आपको जैसे ही वो पर्सन अकाउंट ओपन कर लेता है, यहाँ पर आपको सिंपली एक थ्री हंड्रेड रुपीज़ का वाउचर दे दिया जाएगा angel one एप्लीकेशन की तरफ से। आप सिंपली उस वाउचर को अमेज़ॉन एंड फ्लिपकार्ट के अंदर क्लेम कर सकते हो। तो इस प्रोसेस से आपको फ्री में तीन सौ रुपीज़ भी इस वीडियो को देखने के बाद मिल जाएंगे। तो दोस्तों, इतना ईजी था angel one एप्लीकेशन का अकाउंट ओपन करना। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो यार प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा एंड अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद एंड वंदे मातरम।